हाय फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल cooking India में। आज हम बनाएंगे बिस्किट से barfi, जो कि बहुत ही टेस्टी barfi बनती है। तो आप ज़रूर बना के ट्राई करें। तो ये हमने एक मैरी बिस्किट का पैकेट ले लिया है, मैरी गोल्ड का। ये चालीस रुपये का आ जाता है, आप किसी भी दुकान से ले सकते हैं। तो इसमें से हम आधे बिस्किट का यूज करेंगे। अगर आप सारे बिस्किट का बनाना चाहते हैं तो आप सारे बिस्किट का भी बना सकते हैं, पर हम आधे बिस्किट से ही barfi बनाएंगे। तो देखिए, हमने ये आधे बिस्किट्स ले लिए हैं। अब इन्हें हम तोड़ लेंगे सारे बिस्किट। इसको सारे बिस्किट को तोड़ लेना है ऐसे छोटे छोटे पीसों में, बहुत ही आसानी से टूट जाते हैं। और अब इन्हें हम पीस लेंगे। ये ये barfi हम पाँच मिनट में बना तैयार कर सकते हैं, तो आप ज़रूर बनाएं। इसमें कोई गैस जलाने का भी झंझट नहीं है। तो देखिए, ये हमारा पिस चुका है, पाउडर बन चुका है। अब इसे हम छान लेंगे एक छलनी में, और जो भी इसके पीस रह गए हैं उन्हें हम दोबारा से पीस लेंगे। तो देखिए, सारे बिस्किट्स हमारे पिस चुके हैं। कितना अच्छा पतला सा पाउडर हमारा रेडी हो चुका है। अब हम इसमें हाफ कप मिल्क पाउडर डाल लेंगे और अब इसमें हम दो चम्मच शुगर डाल लेंगे, चीनी का पाउडर। तो अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप ज़्यादा मीठा भी डाल सकते हैं, हमने मीठा कम ही डाला है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारी चीज़ों को और इसे हम अब दूध से मार लेंगे। तो इसमें हमारा ज़्यादा ज़्यादा दो से तीन चम्मच दूध का यूज हुआ है। तो देखिए, इस, इसका हम एक टाइट डो बना लेंगे, ना ही ज़्यादा टाइट करना है ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम मीडियम हमें इसका डो बनाना है ताकि barfi हमारे अच्छे से बन जाए। अगर हम ज़्यादा टाइट डो बना लेंगे तो फिर ये अच्छे से बिलेगा नहीं और फिर ये फट जाएगा। तो इसका हमें मीडियम डो बनाना है, ध्यान रखें। और बिस्किट्स में हमें कोई और कुछ भी नहीं डालना है, बस आधा कप कोकोनट पाउडर और दो चम्मच शुगर पाउडर। तो देखिए, डो हमारा रेडी हो गया है। अब इसमें हम एक चम्मच घी डाल लेंगे। तो ये हमने देसी घी डाला है। तो अब इसे हम घी को मिक्स कर लेंगे। तो इससे हमारा डो बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है और ये हाथों पे भी नहीं चिपकता है।
तो देखिए कितना अच्छा हमारा डो रेडी हो गया है, बिल्कुल सॉफ्ट। हमने इसे ज़्यादा टाइट नहीं गूंदा है। देख सकते हैं आप कितना सॉफ्ट हमारा डो बन के रेडी हुआ है। तो अब इसे हम साइड में रख देंगे मिक्स करके। तो देखिए इसे हमने साइड में रख दिया। अब हम इसके जो हम बीच में हम दूसरा फ्लेवर लगाएंगे तो उसके लिए हम आधा कप कोकोनट पाउडर ले लेंगे और आधा कप हमें इसमें मिल्क पाउडर लेना है। और अब इसमें एक चम्मच हम शुगर डाल लेंगे। तो देखिए इसमें हमने एक चम्मच शुगर पाउडर डाल लिया। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे भी हम दूध से गूंद लेंगे। तो टोटल हमारा दोनों चीज़ों में चार से पाँच चम्मच दूध का यूज हुआ है। तो इसमें भी हमने दो चम्मच दूध का यूज किया है, उसमें उसमें भी दो से तीन चम्मच का दूध का यूज हुआ था। तो इसे भी हम एक टाइट डो बना लेंगे इसका भी। तो देखिए ये भी हमारा अच्छे से डो रेडी हो गया है और इन्हें हम साइड में रख देंगे। और अब हम एक प्लेट ले लेंगे, उसे उल्टा कर लेंगे और अब हम जो हमने बिस्किट का डो बनाया है उसे अच्छे से बेल लेंगे। तो पहले हमें इसकी लोई बना लेनी है। अगर आपको इसमें से दो रोल बनाने हैं तो आप दो बना सकते हैं, हम एक ही बनाए एक ही बनाएंगे। तो इसे अच्छे से हम फैला लेंगे। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं फैलाना है, थोड़ा ही फैलाएंगे। तो देखिए इसे इस तरीके से हाथ से फैला लें। अब बेलन से भी आप बेल सकते हैं, तो हम इसे थोड़ा सा बेलन से बेल देंगे इस तरीके से, ताकि ये थोड़ा सा बड़ा हो जाए और चौकोर हो, गोल हो जाए। देखिए इस तरीके से हमने इसे फैला लिया है। तो अब हम जो हमने वाइट डो बनाया है उसे थोड़ा सा रोल कर लेंगे गोल गोल, और इसके बीच में हमें इसे रख देना है गोल करके इस तरीके से। तो इसे हम थोड़ा सा और गोल करेंगे। देखिए अब इसे हम इसके बीच में रख देंगे और इसे कवर कर देंगे ऊपर से।
तो इसे हमें ज़्यादा नहीं दबाना है, हल्के हाथ से इसे हमें दबाएंगे और इसे इस तरीके से हम कवर कर देंगे चारों तरफ से। ये देखिए, इस तरीके से हम इसे कवर कर लेंगे और इसे रोल कर देंगे। चारों तरफ से इसे बंद कर दें ताकि इसके जो हमने अंदर जो दूसरा डो रखा है वो दिखे ना। तो इसे अच्छे से हम रोल कर लेंगे और चिकना कर लेंगे इसे इस तरीके से। इसे चिकना कर लेंगे एकदम। तो ये बिस्किट की barfi बहुत ही टेस्टी लगती है और आप बहुत ही आसानी से बन जाती हैं। इसमें कोई गैस चलाने का झंझट नहीं होता है कि हमें गैस पे बहुत देर तक इसे बनाना है। तो देखिए रोल हमारा बन चुका है। इसे हम पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। तो पाँच मिनट हमारी हो चुकी हैं। अब हम इस पे चांदी का वर्क लगाएंगे। इससे बहुत ही अच्छा लुक आता है barfi पे, बिल्कुल हलवाई जैसा, जैसे कि हलवाई बनाते हैं barfi, उसी तरीके से हमारी barfi बन के रेडी होती है। तो आप चाहें तो आप इस पर पिस्ता भी लगा सकते हैं कट करके, या बादाम भी लगा सकते हैं, काजू भी लगा सकते हैं। जो आपके पास है, जो आपका आपको अच्छा लगे वो आप लगा सकते हैं इस पर। तो हमने सिल हमने इस पर चांदी का वर्क लगाया है, इससे बहुत ही अच्छा टेक्सचर आया है। तो देखिए कितनी अच्छी लग रही है देखने में। तो अब इसे हम कट कर लेंगे। चांदी का वर्क हमारा लग चुका है। अब इसे हम कट कर लेंगे मीडियम पीसों में। तो हमें इसके ना ज़्यादा पतले पीस काटने हैं, ना ही ज़्यादा मोटे पीस काटने हैं। मीडियम पीसों में हम इन्हें कट कर लेंगे इस तरीके से। बहुत ही आसानी से कट हो जाते हैं, इसमें कोई काटने का कोई झंझट नहीं होता है, बहुत ही आसानी से कट हो जाते हैं क्योंकि बहुत ही सॉफ्ट होती है ये barfi हमारी। और बच्चे भी बहुत शौक़ से खाते हैं, बच्चों को बहुत पसंद होती है क्योंकि बिस्किट से बनाई जाती है तो बहुत बच्चे बिस्किट बहुत खाते हैं, बहुत ही पसंद होते हैं बच्चों को बिस्किट। तो ये बच्चों को बहुत ही पसंद आती है barfi. तो इसे हम सर्व कर लेंगे। barfi हमारी रेडी हो चुकी है। तो आप ज़रूर बनाएं इस तरीके से barfi, अपने भाइयों को बन, बनाकर खिलाएं इस रक्षाबंधन पर। तो आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें। और हम आपसे आगे मिलते हैं और नई वीडियो के साथ।